तो गाईज अगले साल आने वाली एवेंजर्स की फोर्थ अंटाइटल मुवी का कॉंसेप्ट आर्ट सामने आया है जो कि हम फैंस को इस मुवी के आर में और भी डीटेल्स बता रहा है Marvel Studios एवेंजर्स की फोर्थ अंटाइटल मुवी के लिए अभी भी बहुत सी क्रेटिव है इतना सी क्रेटिव कि स्टूडियो ने अभी तक इस मुवी का टाइटल तक रेविल नहीं किया और इसलिए इस मुवी से जुड़ी एक भी डीटेल हम फैंस को और भी एकसाइट कर रह हैं तो ऐसा लग रहा है कि यह एक असली लीक है तो आईए इस लीक डिमेज का ब्रेकडाउन करते हैं तो गाइस मैं हो उनसे ना और आज हम बात करने जा रहे हैं एवेंजर्स की फोर्थ अंटाइटल मुवी से लेटेड कॉंसेट आट के बारे में तो स्पोईलर्स का ध्य सबसे पहले बात करते हैं स्टी और तोनी के बारे में सीविल वर में होई मुझबेड के बाद तोनी और स्टी का ब्रेकड़ हो गया था और यह ब्रेकड़ तब भी बना रहा जब तोनी को पता चला कि ठ्यैन उस आने वाला है और तब भी वो स्टीव को कॉल करणे से खतरा रहा था पर जाह देर तक नहीं, इस concept art में हम देख सकते हैं Iron Man और Captain America को side by side, वो भी कुछ नए खिलाडियों के साथ, movie के directors Russo Brothers ने पहले clear कर दिया था कि Civil War का Infinity War पर गहरा असर पड़ेगा, हाला कि Infinity War के early draft में Steve और Tony एक दूसरे से मिलते हैं, पर इस meetup को script से हटा दिया गया, हल्क की story का भी conclusion कहलाएगी, जिसमें ये चीज़ confirm हो गई है, कि हल्क और Bruce की personality आपस में टकड़ाने वाली है, basically आज तक या तो हमें हल्क दिखा है, या Bruce Banner, और जब ये दोनों एक साथ coexist करते हैं, तब वो character कहलाता है Professor हल्क, और इस आर्ट में हम ये notice कर सकते हैं, कि अपना हल्क बहुत हद तक Bruce Banner जैसा लग रहा है, और उससे भी ज़्यादा हिरानी वाली बात है कि उसने एक costume पहना है, तो चलो studio एक purple pant से आगे तो बढ़ी, ये pant कभी उजवाब दे सकता था, तो फिलाल ये character development हमें याद दिलाता है Professor हल्क storyline की, जिसमें हल्क की तीन personalities एक होके एक smart हल्क बनते हैं, तो most probably हमें Avengers 4 में Professor हल्क देखने को मिल सकता है, अब बात करते हैं Captain Marvel की, Avengers Infinity War के end में हमने Nick Fury को Captain Marvel को की Avenger की तरह देख सकते हैं, जिसका मतलब most probably Avengers 4 के आने से पहले हमें Captain Marvel Avengers से मिलती हुई दिखाई दे, Captain Marvel अभी तक की सबसे strongest character होने वाली है, तो देखते हैं कि Captain Marvel Thanos को हरान में क्या रोल निवाहेंगी, अब बात करते हैं Wasp की, इस concept art में लगबग वो हर major character दिख रहा है, जो कि Infinity War के end में Thanos की चुटकी से बच गया था, पर यहां Wasp नहीं है, जिसका मतलब इसी साल आने वाली Ant-Man दा Wasp में Wasp भी Thanos की चुटकी का शिकार हो सकती है, Wasp का role play कर रही actress Evangeline Lily ने एक interview में बताया कि वो Avengers 4 में है तो, पर जादा बड़े role में नहीं, जिसका मतलब हो सकता है कि वो हमें चुटकी से वापिस आये लोगों के बीच दिखे, अब बात करते हैं War Machine और Hawkeye के कॉस्ट्यूम की, तो इस artwork में हम रोडी को एक बिल्कुल ही different armor में देख सकते हैं, एक ऐसा armor चुकि पहले से भी जादा बलकी लग रहा है, तो हम उमीद लगा सकते हैं कि ये armor पहले से deadly भी थाबित होगा, इसके साथ साथ हमें यहां Hawkeye का dark कॉस्ट्यूम भी दिख रहा है, Avengers 4 के set images में हम Hawkeye को एक different outfit में देख सकते हैं, जिसको कहा जा रहा है कि ये Hawkeye की Ronin identity है, ultimate marvel universe में जब Hawkeye की family मारी जाती है, तब Hawkeye एक mass vigilant Ronin बन जाता है, तो कई fans का मानना है कि शायद Haw Hawkeye ने इस identity को अपनाया, तो अभी ये बिल्कुल certain नहीं है कि ये image official leak है या नहीं, पर एक concept art जिसमें सारे जिन्दा superheroes एक साथ Titan पर वो भी नए costume के साथ, ये कोई normal बात नहीं है, उपर से यहां हम Steve को अपने Captain America look में, Black Widow को red look में, और Rocket को extra गुस्से में देख सकते हैं, तो ऐसा दिखाना तो किसी fan artist के लिए आसान बात नहीं होगी, तो गाइस ये था एक छोटा सा breakdown Avengers 4 के possible concept art का, अब इस movie की हर detail हम fans को और excited कर रही है, और फिर भी अगर मुझसे कोई detail miss हो गई हो, या आप कोई नया fact है इस movie से related, तो प्लीज हमें comment में जरूर बताएं, साथ ही साथ तो गाइस अगर आप comics में Ronin को देखना चाहते हैं, तो मैं आपको हमारी World War Hulk comic series recommend करूंगा, साथ ही साथ अगर आपको वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को like और share ज़रूर करें, और इससे कई सारे super content के लिए हमारे channel को subscribe करना ना भूलें, thank you guys, this is Aman Sina and you are super super, peace